दोस्तों, काफ़ी दिन बाद ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। बीच में कुछ काफ़ी कोशिश के बाद भी नहीं हो पाया मतलब ये, और आज भी जो है काफ़ी पशुपेश में था, लेकिन मैंने कहा कि <clears throat> आप लोगों के लिए फिर से एक बार प्रयास करना ही चाहिए। पुर, पुरजोर प्रयास किया और अभी आज वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो पहले तो कुछ विषय हैं जिनको कि मैं पब्लिक डोमेन में रखना चाहता हूँ। मुद्दा यह है कि आ, जो राहुल गांधी जी की संसद सदस्यता जो है वो आ, चली गई और इसके बाद जो है काफ़ी बयानबाजी आई, लेकिन जो सबसे एक मजबूत बयानबाजी मुझे मतलब मेरे ध्यान में आई वो ये थी कि अरविंद Kejriwal जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने जो है जो है राहुल की राहुल गांधी जी की संसद सदस्यता जाने पर जो है काफ़ी तीखा उन्होंने बयान दिया था। और एक देखिए, कांग्रेस जो है वो दिल्ली में, अगर आप पार्टी जो है उसको आप दिल्ली सेंट्रिक पार्टी माने तो कांग्रेस जो है उसको दो बार हरा चुके हैं वहाँ पे, और आज भी जो केंद्रीय नेतृत्व तो है पार्टी का वो वहीं पर दिल्ली में ही रहता है ज़्यादातर। तो कहने का मतलब ये है कि फिर Kejriwal जी जो हैं वो कहीं ना कहीं इस बात को गोल कर सकते थे, इस बारे में बयान देने से बच सकते थे या हल्का फुल्का कुछ बयान दे सकते थे, लेकिन काफ़ी कड़ा बयान उन्होंने दिया। और ये जानते हुए भी कि आने वाले समय में अगर वो कर्नाटक में या मध्य प्रदेश में या छत्तीसगढ़ में जो है अगर वो अपने पार्टी का विस्तार करने के बारे में सोचेंगे तो उनको जो है कांग्रेस से ही मुकाबला करना है। तो वो मैंने उन्होंने मेरे कहने का मतलब ये कि वो चाहते तो इस बात को गोल कर सकते थे अपने पार्टी के हित में, या जो है एक कहना चाहिए कि पॉलिटिकल रियल पॉलिटिक के हिसाब से वो इस मुद्दे को गोल कर सकते थे या हल्का फुल्का बयान देकर निकल सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। काफ़ी सख्त बयान दिया, काफ़ी उन्होंने इस, इस मुद्दे को जो है ठीक तरह से उठाया। मुझे ऐसा लगता है कि जो आप पार्टी का जो यूनिट है छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटक में, उनको जो है अगले पंद्रह दिन या बीस दिन जो है एक विशेष अभियान चलाना चाहिए इन प्रांतों में। और उसका जो, जो मूल उद्देश्य रहेगा वो ये कि लोकतंत्र के नायक के रूप में जो है अरविंद Kejriwal को प्रस्तुत किया जाए, उनको जो है वो स्थापित करने की कोशिश की जाए। और ये वाकई बड़ी बात है, क्योंकि आप देखिए कि अपने प्रतिद्वंदी जो, जो कमजोर स्थिति में है उसके बारे में कौन बात करता है, उसके बारे में कौन सिंपैथी जो है जताएगा, उसके बारे में चर्चा करने की ही जरूरत क्या है। पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में तो ये कहते हैं कि कई बार जो है आप किसी का नाम लेते हैं आलोचना करने के लिए तो उससे पब्लिसिटी मिल जाती है। तो इसलिए जो है उस हिसाब से अगर देखा जाए तो अरविंद Kejriwal जी का जो बयान है, उसको जो है गंभीरता से लिया जाना चाहिए और मुझे लगता है कि आप पार्टी का जो छत्तीसगढ़ यूनिट है, जो मध्य प्रदेश यूनिट है और जो कर्नाटक यूनिट है, उनको अगले पंद्रह बीस दिन में एक विस्तृत अभियान के रूप में उनको <clears throat> चलाना चाहिए पूरे इन तीनों प्रांतों में कि अरविंद Kejriwal जो हैं दरअसल लोकतंत्र के प्रहरी के रूप में जो हैं अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहे हैं और एक लोकतांत्रिक नेता जो कि चाहता है कि अलग अलग व्यू पॉइंट जो हैं वो जनता के सामने आए और उसके बाद जो है जनता उसमें से चुनाव करे कि उसको क्या ठीक लगता है और उसके हिसाब से वो अपना मतदान करे। तो मुझे लगता है कि तीनों राज्यों में आप पार्टी को विस्तृत अभियान चलाना चाहिए। True democrat true democrat Kejriwal या लोकतंत्र के प्रहरी Kejriwal, इस तरह से जो है ब्रांडिंग होनी चाहिए, जनता के बीच में जाना चाहिए। ये मौका जो है खोना नहीं चाहिए। एक जो बड़ा इनिशिएटिव है ये इन जो प्रांतीय संगठन है, अगर उन उनको उनके ध्यान में यह बात नहीं रही या वो अपने रोजमर्रा कार्यकाल में लगे हुए हैं या वे, या वो वेट कर रहे हैं कि हमको जो है वहाँ से दिल्ली से आदेश आएगा तभी हम कुछ ऐसा करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस बारे में उनको खुद से प्रस्ताव भेजना चाहिए और अप्रूवल आने के बाद में तुरंत उनको इस, इस काम में लग जाना चाहिए, है ना। क्योंकि आप पार्टी ने वाकई में एक आ, मुझे लगता है Kejriwal जी ने एक बड़ा कदम उठाया है पॉलिटिकली और इसका लाभ अगर उनको मिलता है तो मिलना चाहिए, अगर उनको इसका लाभ मिलता है तो। धन्यवाद।